आज अपने बनो तो ए रेस्टारण की वाद धाबया सागी मेथी मलाई मटर इते मीडियम साइची मी मेथी गेतले निवरून गेतले लिया है मेथी निवर्ताना काई जी गेची कि खालचे जाया दांडे असता ते आपलेला यूस नहीं करेचेट एक छोटी वाटी इते मी मतार यूस के लिए भी फ्रोजन मतार गेतले ला है तो मी हवेसल तो फ्रेश मतार सुधा यूस करूँशक्तात दोन मीडियम सर्क्से टाहेटो गेत लेट दोन लाहन कांदे गेत लेट फड ही पंद्रा सोगा लसून पाकया है घृवी मेर्ची तुम्हीं तुम्हें टुम्हे आओडिनुसार यूस कराः पंद्रा सेफोगा काजो पाकया है और एक कंदे गेत अल्ग है आपन दोन कंदे क नंटında में रफली चॉप के लिला ही ये लन और एक साथ अयुआ आला के लिट लए गतल झाने लिए साइट से टामिटों घित लेला है तैना सुद्धा मी रफली चौप को रुण घित लेला है यह रफली चौप के लिए मैं आपन जहवा है ची पैस करना रहोत आणि परतना रहोत पटकर्ण शिस्त ताचा मैं खूब जासत बारी करने ची गरस नहीं जास रफली चौप करा मेत लेकर नकी रेसिपी चेक करा डिटल रेसिपी ही कायम डिस्क्रिप्शन बाक्स में में शेर करते इथे एक पैन घेत लेला है तैचा मधे मी यूस के लेला है तेल गरम जाला ननता आपन जो रफली चौप के लेला कांदा होता कांदा, तैचा नंता, हिर्वी मेर्ची, लसुन और आल, आपन शुर्वातिला पर्तुन घेना रहोत कांदा पर्ता दस्ताला काई जी गया, आपन खूब जस्ता कांदा लाल नहीं करना रहोत हलका सा गुलाबी रंगावर्ती आला नंतर, आपन इथे टाइमेटो आर करना रहोत टाइमेटो अपनेला पूर्णा पर्तुन घेना रहोत टाइमेटो जा कच्छा रहीला, तद अपनी जी ग्रेवी आहे ही अंबट होते अंबट हो नहीं, टाइमेटो पूर्णा पड़े शिजुन घेना रहोत टाइमेटो व्यवस्तित पर्तुन जाला नंतर, इते वी अर्धा कप गरम पाणी घतलो होते असकेला ने आपने टाइमेटो व्यवस्तित शिजुन दिलेला है हे जेवा शिस्ते त्याच वेला बाजू लाई थे मेटी चिर्याला गेतली होती मेटी जेवा तुमी घेता तेवा एक टीप लक्षट ठेवा जेवा आपने मेटी स्वच्चो दूतो खूब वेया त्याच पाणे मधून आपड काईला नंतर पटापड मेथी चिर्तो और जो आप भाजी करतो मेथी मदे जब भरपर पाणी राइला असे ता भाजी मेथी ची कड़ू होते मेथी थोड़ी जाला नंतर तेला एकदम रफली चौप करूं गया इते भी खूब जस्ता बारिक नहीं के ले लिया है रफली चौप करूं गित लेला है तो सो तुम्हें वीडियो बने बगता है बस तशित में चौप के ले लिया है मेती सग्गी बारिक चुरूं सा ले लिया है इते जो टामेट होता तो सुद्धा शीज लेला है इते सुर्वातिला मीड घतले सवी प्रावाने एक टेबस्पून धन्याची पाउडर घतले ल हिंगा ओप्शनल है विकाय मेती चा भाजे मादे हिंगा योज करते तुम्हाला हिंगा नसे लाउड़ा तो तुम्ही ताला स्किप करा सगे मसाले वेवस्तीत परता चेट आनि है मसाले वेवस्तीत परतून घेला खूब जस्ता गर देचा है परत पैंतर जाकण लाउडर आनि मसाले सुद्धा वेवस्तीत में परतून घेत लेले आहे आता ही जी ग्रेवी आहे यहला आपन ठंड करा रहोत आनि मिक्सर जे जार मदे आपन टाकू नेला फाइन पेस करा रहोत बगा किती मस्तर टायमेटों गई लेला है आता यह ची आपन पेस को रिया ठंडर जाल मिक्सर जे भांडा है पटकत ऊड़ू शक्त वर्त जाकर थोड़सा पारी घतले ले गरम पारी घतले तोड़सा कोमट में है चा मदे मिक्सर जाहत में टाक लेला है और यह ची फाइन पेस के लिया है आता सग्याद फाइनल स्टेज इथे आपन एक पैन घेत ले तैचा मद तेचा मदे मी एक मोठा चमसा बारी के लेला लसुन आड़के ले साथ निता दाहाते बारा लसुन घतले होते तैना फाइन चौप के ले आरि मसता आपन टेला पर्तुन घेडा रहोते दसापड मेथीचीरेगूलर भाजी करता ना, थोड़ा सा लसुन लालसर करतो, तैट्स प्रकाड़ीदे थोड़ा सा लसुन अप्राला लालसर करता है, एक बारिक केलेला कांदा तचा मधे ऐड केलेला है, तैला सुधधा वेवस्तीत परतुन घैचा है, आनि मग तैचा मधे में आड़ के ले लिया है मेथी जी बारी चुरुन टेली ओती तैचा मधें आड़ के लेला है मतार मी थे अर्धा कप मतार गेत लेले आहे सगग वेवस्तीत आपन हाइ फलेम वरती परतुन घेना रहोथ शुर्वा तीला गैशी फ्लेम ही फाच टेवना रहोत कान ज़ा तुम्हें मन्दा आचे वरती मेथी परतली ता मेथी खूब जासता पाणी सोडते तेमें हाई फ्लेम वरती आपन हैला वेवस्तीत पर्तुन घेडा रहोत आणी परतुन जाला नंतर आपन जी ग्रेवी करूँ ठेवली होती मिक्सर मदे जी पेस केली होती ती अपलेला आड कराई ज़ा तुमसे मटार है फ्रेश अस्तील ता शीजाला वेल लागेल माँ वाफेवती थोड़ेला शीजून गया आणी मां मिक्सर जाजार मदे केलीली तेचा मदे अड करा तेश अगा वेवस्ती ती अपलेला परतुन गेचा आए याश तेटला तुम्हीं चेक करा कि मीट वेवस्ती आए की नाही ज़र कमी असेल ता मीट येजा मदे अड करा सगा वेवस्तित पर्तुन जाला नंतर है चा मादे मी गरम पाणी घतला होतो एक अरधा कब ट्याद्स बरबर मी बटर घतला होतो मोठा एक टेबस्पून भरून थोड़ी शी क्रीमी भाजी आहे ताचा मादे बटर घाणा गरदेचा आहे तुम्हाला नसेल आउड़ा तो तुम्हें स्किप करा पर बटर ने एक खुब छान टेस्ट एते बगा इथी तुम्हाला एक ट्रिक दाखो लिला है एक टेबस्पून तेल गेतले कड़ाई चा कोप्रा वर्ती तेल गेतलेला है गैशी फ्लेम फास्ट हो लिए और जिते टेल टाकलो तो तीच बाजू मी गेतलेल आहे कड़ाई ची थोड़ा सा पानी खतला है असा के लिए लिए ही जी फ्लेम असते गैशी ही पटकन कड़ाई मदे यते और एक स्मोकी इफेक्ट टायार होतो या अधी सुद्धा में एक दा दोंदा है तुम्हाला डिटेल में दाखोला है नकी ट्रिक करा एक स्मोकी इफेक्ट आपला ग्रेवी ला है तो आणि अप्रतीम टेस्ट टेटे रेस्टोरें स्टायल सेम ग्रेवी होते अर्धा कप गरम पाड़ी घतले सग्व वेवस्तीद मिक्स के ले थोड़ा सा मीड कमी होतो मोने सवीला वर्ती मीड घतले अर्धा चम्चा गरम मसाला घतले ला है इते अप्रेला खूब जासतो गरम मसाला जी टेस्ट नको है आणि सग्या शेवाटला आपन आड़ी कार आणारो तो तुम्चा आणि साधी जी साय आजते थोड़ा सा घुटूं सुध्धा तुम्हें ऐड़ करूं शक्ता समझाजा तुम्चा करे साय पन नसेल तो दोन टेब स्पुन तुम्हें इते ओम मिल्क पाउड़े आड़ करा ड़दी वेवस्तित मिक्स करण गया तीस उद्धा चाले अशा पद्धतीनी तैयर जाले लाए अपले मेथी मलाई मतर रेश्टारेंट धाबया मदे मेथे तशीज भाजी घरी के लिली आहे अब प्रतीम होते नकी करा तुम्ही आला सव करू शक्ता गरम बरम फुलक्यान बरोबर कि वा उल्चान बरोबर नकी ट ता हा बड़ दुमाले का सावादा होता है